तू देखे ना देखे हमें गम नहीं, मगर तुझको देखे बिना हम नहीं। तू देखे ना देखे हमें गम नहीं, मगर तुझको देखे बिना हम नहीं। ख्यालों में हर पल ही रहता है तू, ये रहने को जिंदा हमें कम नहीं। सारी गलियां तेरी जगमगा दूंगा मैं, हर सुबह तेरी खुद को बना दूंगा मैं।
A very special good evening to all of you my lovely students. तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सभी लोग अच्छे होंगे, पढ़ाई भी अच्छी चल रही होगी। दोस्तों आज की क्लास बहुत ही ज़्यादा सुपर्ब होने वाली है, बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगी। तो चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो क्लास को स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि आप लोग हमारे चैनल पे नए हैं, पहली बार है, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को हिट कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों, पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, ध्यान से हर एक क्वेश्चन को रीड करना है, उसके बाद ही आंसर देना है। चलिए स्टूडेंट, पहला क्वेश्चन है, जल में वायु का बुलबुला किस लेंस की भांति कार्य करता है? बच्चों आप लोगों ने देखा होगा वाटर में जो एयर बबल है, यानी वायु का जो बुलबुला होता है वो किस लेंस की तरह कार्य करेगा, यानी किस लेंस की भांति कार्य करता है। Which lens does an air bubble in water act as? बताइए। उत्तल लेंस, अवतल लेंस, दोनों ही इनमें से कोई नहीं। देखिए उत्तल लेंस को कन्वेक्स लेंस कह सकते हो आप लोग इंग्लिश में, अवतल लेंस को कनकेव, ठीक है। जल्दी से बता दीजिए, जल में वायु का जो बुलबुला होता है वो किस लेंस की तरह कार्य करता है? तो देखिए बच्चों, यहाँ पे पानी का जो बुलबुला होता है ना, एक गोले के आकार का होता है, यानी जो पानी का बुलबुला होता है वो गोले के आकार का होता है और इसका बाहरी सतह जो है ना उथला उथला रहता है, उथला उथला रहता है, है ना। तो ये किस लेंस की भांति कार्य करता है, हमेशा याद रखना है, ये उत्तल लेंस की तरह कार्य करता है। यानी ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए जो है आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो जल में वायु का बुलबुला उत्तल लेंस की तरह कार्य करता है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए दोस्तों, अगला प्रश्न आ चुका है, प्रोड्यूसर गैस। प्रोड्यूसर गैस का प्रमुख अवयव है, बताइए। देखिए यहाँ पे ये पूछा गया है कि ये जो प्रोड्यूसर गैस है ये किन गैसों का मिश्रण होता है, यानी what is the major component of producer gas. जल्दी से बताइएगा, यानी ये किन गैसों का मिश्रण होता है। CO plus H two का, CO plus N to का, C H four plus C O two का, या H two plus C O two five three का। जल्दी बताइएगा बच्चों, सभी स्टूडेंट बताएंगे कि यहाँ पे जो प्रोड्यूसर गैस है ना ये किन गैसों का मिश्रण होता है।
जी हाँ दोस्तों, यदि आपने जवाब दिया है ऑप्शन नंबर बी, जी हाँ दोस्तों ऑप्शन नंबर बी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पे जो प्रोड्यूसर गैस है ये कार्बन मोनोऑक्साइड, ये सीओ क्या है, कार्बन मोनोऑक्साइड है। तो इसको अच्छे से लिख लेना है कि ये क्या है, कार्बन मोनोऑक्साइड है, ठीक है। तो ये प्रोड्यूसर गैस जो है कार्बन मोनोऑक्साइड और नाइट्रोजन है ना, ये क्या है, एन टू नाइट्रोजन है। तो आपको याद रखना है कि प्रोड्यूसर गैस जो है कार्बन मोनोऑक्साइड और नाइट्रोजन गैस का क्या है, मिश्रण होता है, है ना। अब इसमें देखिए बात करेंगे कि यहाँ पे जो कार्बन मोनोऑक्साइड है कितना परसेंट रहता है, तो याद रखिएगा ये होता है बच्चों चौंतीस दशमलव सात प्रतिशत। और इसमें बात करेंगे नाइट्रोजन गैस की, तो वो रहता है बच्चों याद रखिएगा पैंसठ पॉइंट तीन परसेंट, ठीक है। तो याद रखना है प्रोड्यूसर गैस जो है कार्बन मोनोऑक्साइड और नाइट्रोजन गैस का मिश्रण होता है। देखिए कभी-कभी वाटर गैस के बारे में भी पूछ लिया जाता है, तो जल्दी से बताइए, कई बार मैं बता चुका हूँ वाटर गैस किन गैसों का मिश्रण होता है, जल्दी से बताइएगा, सभी स्टूडेंट बताएंगे वाटर गैस। जी हाँ दोस्तों, वाटर गैस जो है किन दो गैसों का मिश्रण होता है, तो ये भी आपको याद रखना है कि ये जो है कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन है ना, कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन गैस का मिश्रण होता है ये वाटर गैस, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए स्टूडेंट अगला प्रश्न है, इमली में कौन सा अम्ल पाया जाता है? बच्चों आप लोग इमली खाते हो, खासकर गर्ल्स लोग ज़्यादा इमली खाती हैं, है ना। और वैसे ये जब फुचका वगैरह खाने जाती हैं सब, है ना, गोलगप्पा वगैरह, तो उसमें कभी-कभी क्या होता है कि वो पानी खट्टा नहीं होता है, तो क्या बोलते हैं सब, भैया थोड़ा सा और खट्टा बनाइए इसको। तो वो क्या करता है, वो पानी में इमली मिला देता है और खट्टा कर देता है, है ना। तो खट्टा और तीखा ज़्यादा पसंद होता है, है ना सभी को। चलिए बहुत अच्छी बात है। तो आप ही को बताना है इमली में कौन सा एसिड पाया जाता है बच्चों, acetic acid, citric acid, tartaric acid या ऑक्सैलिक एसिड। तो वेरी गुड स्टूडेंट, यदि आपका जवाब आ रहा है ऑप्शन नंबर सी यानी टार्ट्रिक अम्ल, देन आपका आंसर सही है। जी हाँ दोस्तों, ऑप्शन नंबर सी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अच्छा ये एसिटिक अम्ल के बारे में जान लेते हैं। तो ये जो सिरका होता है, सिरका है ना, सिरका, तो सिरका में कौन सा अम्ल होता है, तो ये एसिटिक अम्ल होता है। और नींबू की बात करें, नींबू, नींबू में कौन सा एसिड होता है बच्चों, याद रखिएगा साइट्रिक अम्ल होता है। और पालक में, पालक में कौन सा अम्ल होता है ज़्यादा, ऑक्सैलिक अम्ल पाया जाता है, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए बच्चों अगला प्रश्न आ चुका है गोबर गैस। गोबर गैस में कौन सी गैस होती है बच्चों? जो गोबर गैस होता है उसमें कौन सी गैस पाई जाती है? मीथेन, ईथेन, प्रोपेन, ब्यूटेन। जल्दी से बताइएगा गोबर गैस में कौन सी गैस पाई जाती है। तो वेरी गुड बच्चों, यदि आपने जवाब दिया है ऑप्शन नंबर ए यानी मीथेन, देन आपका आंसर सही है। तो गोबर गैस में कौन सी गैस पाई जाती है? मीथेन पाई जाती है यानी सी एच फोर, ठीक है, याद रखना है। कभी कभी पूछ लेता है सिगरेट लाइटर। जी हाँ दोस्तों, सिगरेट लाइटर में कौन सी गैस होती है? जल्दी से बता दीजिए सिगरेट लाइटर में कौन सी गैस होती है प्यारे बच्चों?
कौन सी गैस होती है सिगरेट लाइटर में? जल्दी से बताना है, सभी स्टूडेंट आंसर करेंगे जी। तो very good student, cigarette lighter में कौन सी गैस होती है? ब्यूटेन होती है, याद रखना है ब्यूटेन गैस होती है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए बच्चों अगला प्रश्न है, जेड एन यानी जिंक कॉपर सल्फेट यानी सी यू एस ओ फोर के विलयन से अभिक्रिया कर किस रंग का अवक्षेप बनाता है? बच्चों यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि देखिए ये जो जिंक है, है ना, ये जिंक अगर ये इसका रिएक्शन करवाएंगे सी यू एस ओ फोर के साथ, यानी जिंक यदि कॉपर सल्फेट के साथ रिएक्शन करेगा तो ये क्या बनाएगा? ये जिंक सल्फेट बना देगा, है ना, और ये जिंक सल्फेट बना देगा और ये कॉपर हो जाएगा। तो ये जिंक जो सल्फेट होगा ना बच्चों, ये कौन से कलर का हो जाता है? ये ब्राउन कलर का रहता है, याद रखना है ये ब्राउन यानी भूरा कलर का होता है। तो अब आप ही बता दीजिए आंसर क्या होगा, यानी जब जिंक कॉपर सल्फेट के साथ रिएक्शन करेगा तो ये क्या बनाएगा? जिंक सल्फेट बनाएगा और ये ब्राउन रंग का हो जाएगा और ये कॉपर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी, जी हाँ दोस्तों ऑप्शन नंबर डी जो है आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, यानी ये भूरा रंग, भूरा रंग जो है का अवक्षेप बना देता है। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यदि क्लास अच्छी लग रही हो, इंटरेस्टिंग लग रही हो तो इस क्लास को एक लाइक भी दे दीजिए और बढ़िए अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए बच्चों अगला प्रश्न आ चुका है, ओजोन के क्षय का कारण है, यानी ओजोन के क्षय का मतलब ओजोन के नाश। ओजोन क्या है बच्चों? एक गैस है जो ऑक्सीजन के तीन परमाणुओं से मिलकर बनी एक गैस है, है ना। ओजोन क्या है? ओजोन जो है ऑक्सीजन के तीन परमाणुओं से मिलकर बनी एक गैस है जो कि हमारे वातावरण में बहुत ही अल्प मात्रा में पाई जाती है, ठीक है। तो ओजोन के नाश का कारण क्या है? कार्बन मोनोऑक्साइड है या क्लोरोफ्लोरोकार्बन है, सी एफ सी क्या है? क्लोरोफ्लोरोकार्बन है या फिर कार्बन डाइऑक्साइड है, इनमें से कोई नहीं। जल्दी से बताइएगा, ओजोन के क्षय का सबसे प्रमुख कारक पूछा है, सबसे प्रमुख कारण पूछा है, तो कौन सी गैस होती है? तो ये होती है बच्चों क्लोरोफ्लोरोकार्बन, यानी ऑप्शन नंबर बी जो है आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अब देखिए क्वेश्चन बन जाता है और कि भाई सूर्य से किरण आती है, बहुत ही हानिकारक किरण होती है और उस किरण का नाम क्या है? पैराबैंगनी किरण। तो सूर्य से आने वाली पैराबैंगनी किरणों से कौन सी गैस हमारे शरीर की रक्षा करती है? कौन सी गैस है बच्चों, जल्दी से बताइए। सूर्य से आने वाली, जी हाँ दोस्तों, सूर्य यानी सन से आने वाली पैराबैंगनी किरणें, यानी देखिए पैराबैंगनी किरणें बहुत ही खतरनाक किरण है, ये बहुत ही हार्मफुल रे है, ये अल्ट्रावायलेट रेस कहते हैं इसको इंग्लिश में, ठीक है। तो सूर्य से आने वाली पैराबैंगनी किरणों से कौन सी गैस हमारे शरीर की रक्षा करती है? कौन सी गैस हमारे शरीर की रक्षा करती है? तो जी हाँ दोस्तों, कौन सी गैस है ये? ओजोन गैस ही है, है ना, ओजोन गैस ही है जो कि ऑक्सीजन के तीन परमाणुओं से मिलकर एक बनी गैस होती है, ठीक है। चलिए बहुत अच्छी बात है, है ना। ओके चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
चलिए मित्रों, अगला प्रश्न है, फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम में प्रथम अंगुली क्या दर्शाता है? यानी जो फ्लेमिंग भाई ने जो बाएं हस्त का नियम दिया था उसमें प्रथम अंगुली क्या दर्शाता है? विद्युत धारा की दिशा या ऊर्जा या विभवांतर या चुंबकीय क्षेत्र की दिशा? जल्दी से बताइएगा। What does the first finger represent in Fleming's left hand rule? जल्दी से बताना है, सभी स्टूडेंट बताएंगे जी। हाँ जी, बिल्कुल फास्ट, बिल्कुल फास्ट तरीके से आंसर देना है प्रत्येक विद्यार्थी को। तो वेरी गुड, यदि आपका जवाब आ रहा है ऑप्शन नंबर बताइए क्या होगा? Very good, option number D. जी हाँ दोस्तों, ऑप्शन नंबर डी जो है आपके इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो फ्लेमिंग के बाएं हस्त के नियम के अनुसार, है ना, फ्लेमिंग के बाएं हस्त के नियम के अनुसार प्रथम उंगली जो है ये क्या दर्शाती है? चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को दर्शाती है। तो आइए मैं देखिए इससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस बनता है हर एक क्वेश्चंस को मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो जैसा कि आप लोग स्क्रीन पे देख सकते हैं, यही है Fleming left hand rules, Fleming का बाएं हस्त का नियम। अब देखिए बच्चों, इसमें जो अंगूठा है ध्यान से समझना है, इसमें जो अंगूठा है आप लोग देख पा रहे हो, इसमें जो अंगूठा है ये क्या दर्शाता है? तो ये बल की दिशा को दर्शाएगा, यानी ये बल की दिशा को बताता है, ठीक है। और इसमें जो प्रथम अंगुली है, है ना बच्चों, प्रथम अंगुली, प्रथम अंगुली ये क्या दर्शाता है? तो बच्चों ये चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को दर्शाता है, ये जो है चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को दर्शाएगा, ठीक है, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को दर्शाएगा, है ना। और इसमें जो द्वितीय, द्वितीय है यानी जिसको मध्यमा बोलते हैं, द्वितीय है ना, जिसको मध्यमा बोलेंगे, मध्यमा आप लोग देख सकते हो स्क्रीन पे लिखा हुआ है द्वितीय यानी मध्यमा, ये जो है याद रखना है ये विद्युत धारा की दिशा को बताता है, ये जो है विद्युत धारा की दिशा को बताएगा। और इसमें जो, हाँ समझ में आया बच्चों, हाँ तो ये तीनों याद रखना है। अंगूठा जो है बल की दिशा को बताता है, प्रथम उंगली चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को, द्वितीय उंगली यानी जिसको मध्यमा बोलते हैं ये विद्युत धारा की दिशा को बताता है, ठीक है। तो आपको ये याद रखना है। चलिए अब देखिए बच्चों, यहाँ पे विद्युत धारा का ऐसा ही मात्रक भी जान लीजिए, क्या होता है? एम्पियर होता है। क्या होता है? एम्पियर होगा, है ना। विद्युत धारा का जो ऐसा ही मात्रक होगा वो क्या होगा? एम्पियर होगा। ऊर्जा का मात्रक क्या होता है? जूल होता है, है ना, आप सभी को पता है। और विभवांतर का क्या होता है, यानी पोटेंशियल डिफरेंस का वोल्ट होता है। अच्छा, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, इसका क्या होगा, कोई बता सकता है? चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता कैसा यूनिट, ये आपके पैरामेडिकल में आ रखा है 2014 के पेपर में, यानी मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी। बताइए magnetic field intensity, magnetic field intensity का सही मात्रक बताइए जल्दी से, मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी का सही मात्रक क्या होता है बच्चों? याद रखना है टेस्ला होता है, टेस्ला। ठीक है, तो चलिए बच्चों इस क्वेश्चन से काफ़ी ज़्यादा पॉइंट्स हम लोगों ने सीखा, तो आप लोग हर एक पॉइंट्स को नोट डाउन करते हुए चलिएगा, तभी जाकर आपको एग्जामिनेशन के समय फ़ायदा होगा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए मित्रों अगला प्रश्न आ चुका है विद्युत मोटर। जी हाँ दोस्तों, विद्युत मोटर किस सिद्धांत पर कार्य करता है? विद्युत चुंबक के प्रेरण के सिद्धांत पे, या थर्मोडायनेमिक के सिद्धांत पे, या ओम्स लॉ, या इनमें से कोई नहीं। जल्दी से बताना है विद्युत मोटर। जी हाँ दोस्तों, विद्युत मोटर किस सिद्धांत पे वर्क करता है? तो वेरी गुड, यदि आपने जवाब दिया है ऑप्शन नंबर ए। जी हाँ दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, यानी विद्युत मोटर जो है ये विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पे वर्क करता है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए बच्चों अगले प्रश्न की तरफ आ जाते हैं और अगला प्रश्न है रेटिना पर बना प्रतिबिंब होता है, the image formed on the retina. तो जल्दी से बताइएगा रेटिना पर जो प्रतिबिंब बनता है वो कैसा प्रतिबिंब होता है? वास्तविक तथा बड़ा ज्ञात करना संभव नहीं, अवास्तविक तथा सीधा, या वास्तविक उल्टा और वस्तु से छोटा। जल्दी से बताइएगा रेटिना पर जो प्रतिबिंब बनता है वो कुछ किस प्रकार का होता है? तो वेरी गुड स्टूडेंट, यदि आपने जवाब दिया है ऑप्शन नंबर डी, जी हाँ दोस्तों ऑप्शन नंबर डी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। तो रेटिना पर जो प्रतिबिंब बनता है वो कैसा बनता है? वास्तविक उल्टा और वस्तु से छोटा, यानी इसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं बच्चों? तो इंग्लिश में real inverted and smaller than object बोल सकते हो। ठीक है, रियल इन्वर्टेड है ना, real inverted and smaller than the object है ना, स्मॉलर देन द ऑब्जेक्ट. ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए मित्रों अगला प्रश्न है विद्युत आयरन के कुंडली, यानी विद्युत आयरन का जो कॉइल होता है उसमें किस मिश्र धातु का प्रयोग किया जाता है, यानी which alloy is used in the coil of electric iron. बताइए, अल्निको, ब्रॉन्ज, नाइक्रोम या इनमें से कोई नहीं। ये तो क्वेश्चन किसी भी स्टूडेंट से गलत नहीं होना चाहिए, बहुत ही लाजवाब प्रश्न है, बहुत ही इजी क्वेश्चन है। प्रश्न ये पूछा है कि बच्चों जो इलेक्ट्रिक आयरन होता है उसमें एक कॉइल का यूज किया जाता है, है ना, एक कुंडली का प्रयोग किया जाता है, तो वो किस मिश्र धातु का बना होता है, है ना, बताइएगा वो किस मिश्र धातु का बना होता है। विद्युत आयरन का में जो कॉइल होता है, विद्युत आयरन में जो कॉइल होता है वो किस मिश्र धातु का बना होता है, तो वो नाइक्रोम का बना होता है। जी हाँ दोस्तों, ऑप्शन नंबर सी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। और आपको याद रखना है कि विद्युत आयरन का जो कॉयल है उसमें जो रेजिस्टेंस होता है वो हाई रेजिस्टेंस होता है, यानी इसमें जो है कॉयल में उच्च प्रतिरोध होता है और इसका गलनांक भी क्या होता है, उच्च होता है। तो बोल सकते हो कि उच्च प्रतिरोध और उच्च गलनांक का ये मिश्र धातु होता है, उच्च प्रतिरोध और उच्च गलनांक का ये मिश्र धातु होता है जो कि नाइक्रोम का बना होता है। ठीक है, चलिए बहुत अच्छी बात है, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए स्टूडेंट अगला प्रश्न है, दिया सलाई में किस फास्फोरस का प्रयोग किया जाता है? बच्चों जो दिया सलाई होता है, माचिस है ना, आप लोगों ने देखा होगा, तो माचिस के दोनों तरफ जो लगा होता है ना रेड रेड, जिसके थ्रू हम लोग तिल्ली को थोड़ा सा घिस देते हैं तो आग एकदम जल जाता है, है ना। तो दिया सलाई में जो है किस फास्फोरस का प्रयोग किया जाता है? पीला फास्फोरस, लाल फास्फोरस या ये तथा बी दोनों ही, इनमें से कोई नहीं। जल्दी से बताइएगा, सभी स्टूडेंट बताएंगे। तो वेरी गुड, दिया सलाई में लाल फास्फोरस का इस्तेमाल किया जाता है। तो वेरी गुड, यदि आपने आंसर दिया है ऑप्शन नंबर बी, देन आपका आंसर सही है। ठीक है, सही है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न है न्यूक्लियर पावर प्लांट। जी हाँ दोस्तों, न्यूक्लियर पावर प्लांट जो है ये किस सिद्धांत पर कार्य करता है? जल्दी से बताना है। न्यूक्लियर पावर प्लांट जो है किस प्रिंसिपल पर आधारित है? न्यूक्लियर फ्यूजन पे या न्यूक्लियर रिएक्टर पे, या पता करना संभव नहीं है, या न्यूक्लियर फिजन पे? जल्दी से बताइएगा बच्चों, बिल्कुल फास्ट बताना है। देखिए न्यूक्लियर फ्यूजन का मतलब होता है नाभिकीय, देखिए ये इंग्लिश वर्ड है, हिंदी में इसको क्या कहते हैं? नाभिकीय संलयन, है ना, नाभिकीय संलयन कहते हैं इसको। और न्यूक्लियर फिजन को क्या कहते हैं? नाभिकीय विखंडन। जल्दी से बता दीजिए बच्चों क्या होगा नाभिकीय विखंडन। <coughs> हाँ जी जल्दी से बताइए, बिल्कुल फास्ट। न्यूक्लियर पावर प्लांट जो है किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो वेरी गुड, यदि आपने जवाब दिया है ऑप्शन नंबर डी यानी न्यूक्लियर फिजन यानी नाभिकीय विखंडन, देन आपका आंसर सही है। अब देखिए बच्चों कभी-कभी पूछ लेता है कि जो परमाणु बम है, है ना, परमाणु बम वो किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो परमाणु बम किस सिद्धांत पर कार्य करेगा बच्चों? तो ये भी नाभिकीय विखंडन पे कार्य करता है, है ना, नाभिकीय विखंडन के सिद्धांत पे कार्य करता है। ठीक है, और एक हाइड्रोजन बम भी है, है ना, हाइड्रोजन बम, तो ये किस सिद्धांत पे कार्य करता है? तो ये हाइड्रोजन बम ये नाभिकीय संलयन पे काम करता है, नाभिकीय संलयन के सिद्धांत पे कार्य करता है। आपको याद रखना है सभी पॉइंट्स को। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
चलिए मित्रों, अगला क्वेश्चन आ चुका है आपके स्क्रीन पे। लिग्नाइट कोयला में कार्बन का प्रतिशत क्या रहता है, यानी what is the percentage of carbon in lignite coal. जल्दी से बताइएगा। नब्बे से पंचानवे परसेंट रहता है, पचासी से नब्बे परसेंट या पैंसठ से सत्तर या पचास से चौंसठ परसेंट। जल्दी बताइए। देखिए देखिए कोयले के कई सारे प्रकार होते हैं, उसी में से एक प्रकार आ जाता है लिग्नाइट। तो उसमें पूछा है कि कार्बन का परसेंटेज क्या रहता है। तो जी हाँ दोस्तों, यदि आप लोग जवाब दे रहे हैं ऑप्शन नंबर सी यानी पैंसठ से सत्तर परसेंट, देन आपका आंसर सही है। तो देखिए बच्चों, कोयले का जो प्रकार होता है वो कई सारे होते हैं। जैसे एक होता है, अब देखिए एक होता है एंथ्रासाइट, ठीक है, एंथ्रासाइट लिख लिखते चलिएगा सभी चीज़ को, ये सब कोयले के प्रकार है। एक होता है एंथ्रासाइट, एक होता है बिटुमिनस, ठीक है, एक होता है बिटुमिनस, एक होता है लिग्नाइट जो अभी मैंने बताया था, है ना, और एक होता है बच्चों पिट। अब देखिए एंथ्रासाइट में क्या होता है, जो कार्बन की मात्रा होती है वो पचासी से चौरानवे परसेंट तक होती है इसमें कार्बन की मात्रा, ठीक है। यहाँ पे सी की मात्रा लिख दीजिए, कार्बन की मात्रा, ठीक है। और बिटुमिनस में जो कार्बन का परसेंट होता है वो सत्तर से पचासी परसेंट के बीच में, सत्तर से पचासी परसेंट के बीच में होता है, ठीक है। लिग्नाइट में जो है पैंसठ से सत्तर, अभी मैंने बताया था लिग्नाइट में पैंसठ से सत्तर परसेंट जो है कार्बन की मात्रा होती है, और पिट में जो है पचास से साठ परसेंट तक कार्बन की मात्रा होती है, ठीक है। तो एक क्वेश्चन ये भी बन जाता है कि इसमें सबसे उच्च कोटि का कोयला कौन सा हो जाएगा जिसमें कार्बन की मात्रा सबसे अधिक होती है। तो बच्चों आप लोग देख सकते हो एंथ्रासाइट। ये भी प्रश्न पूछता है कि कोयले के किस, कोयले के किस प्रकार में, कोयले के ऐसा कौन सा प्रकार है जिसमें कार्बन की मात्रा सबसे अधिक होती है। तो कोयले का कौन सा प्रकार है जिसमें कार्बन की मात्रा अत्यधिक होती है, तो वो एंथ्रासाइट हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि एंथ्रासाइट में आप लोग देख सकते हो कार्बन की मात्रा पचासी से चौरानवे परसेंट तक होती है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए मित्रों अगला प्रश्न है, केलामाइन किसका अयस्क है? केलामाइन किसका अयस्क होता है? जिंक का, मरकरी का, कॉपर का या सोडियम का? जल्दी से बताइएगा बच्चों, केलामाइन किसका अयस्क होता है? देखिए कैलामाइन इसका केमिकल फॉर्मूला क्या होता है, Z N C O three. तो बस अगर आपको इसका केमिकल फॉर्मूला याद है तब तो आप लोग पता लगा लीजिएगा कि ये जिंक का ही हो सकता है, ठीक है। तो कैलामाइन किसका अयस्क होता है? जिंक का अयस्क होता है, याद रखना है, ठीक है। अब देखिए बच्चों यहाँ पे मरकरी है, तो कभी कभी पूछ लेता है कि सिनेबार, सिनेबार जो है ये किसका अयस्क होता है? सिनेबार किसका अयस्क होता है? तो आप लोग को मैं कई बार बता चुका हूँ कि सिनेबार किसका अयस्क होता है, तो मरकरी का अयस्क होता है। देखिए कॉपर का अयस्क के बारे में बात करेंगे कि कॉपर का अयस्क कौन कौन से हो जाएंगे। वैसे तो काफ़ी सारे हो जाएंगे, जिसमें से एक होता है क्यूप्राइट, ठीक है, क्यूप्राइट होता है जो कि काफ़ी फेमस है क्यूप्राइट। और फिर इसके बाद जो है मैकेलाइट भी जो है इसका अयस्क हो जाएगा, मैकेलाइट, ठीक है, तो याद रखना है, ठीक है। बात करेंगे सोडियम के बारे में तो एक प्रश्न बन जाता है, कौन सी धातु ऐसी है जो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होती है जिसे आसानी से चाकू द्वारा काटा जा सकता है, यानी कौन सी धातु जिसे आसानी से चाकू द्वारा काटा जा सकता है, तो वो कौन सी धातु हो जाएगी, सोडियम हो जाएगी, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है स्टूडेंट, निम्न में से सबसे अच्छा नाभिकीय ईंधन कौन सा है? यानी which of the following is the best nuclear fuel, यानी सबसे अच्छा नाभिकीय ईंधन पूछा है। यूरेनियम है, स्ट्रॉन्शियम है, थोरियम है या प्लूटोनियम है? जल्दी से बताइएगा, सभी स्टूडेंट जवाब देंगे। सबसे अच्छा पूछा है, है ना, सबसे अच्छा ईंधन पूछा है कि सबसे अच्छा ईंधन के रूप में इन चारों में से कौन सा होगा। तो बच्चों वेरी गुड, यदि आपने जवाब दिया है ऑप्शन नंबर डी, देन आपका आंसर सही है। तो बच्चों यहाँ पे प्लूटोनियम, जी हाँ दोस्तों, प्लूटोनियम जो है ये सबसे अच्छा क्या हो जाएगा, है ना, सबसे अच्छा जो है आपका नाभिकीय ईंधन हो जाएगा, है ना। तो यहाँ पे प्लूटोनियम जो है सबसे अच्छा हो जाएगा। फिर इससे कम कौन सा होगा, इससे थोड़ा सा कम अच्छा, तो इससे थोड़ा सा कम अच्छा यूरेनियम होगा, है ना, मतलब यूरेनियम जो है इससे थोड़ा सा कम अच्छा होगा, है ना, यूरेनियम। और फिर सबसे कम अच्छा कौन सा हो जाएगा, थोरियम हो जाएगा। यानी देखिए इसको मैंने घटते क्रम में लिखा है, यानी डिक्रीजिंग ऑर्डर में लिखा है, यानी सबसे अच्छा प्लूटोनियम, फिर उससे थोड़ा सा कम अच्छा यूरेनियम, फिर सबसे कम अच्छा, सबसे कम अच्छा जो है थोरियम हो जाएगा, है ना। इसको मैंने डिक्रीजिंग ऑर्डर में लिखा है, यानी सबसे बेस्ट को मैंने यहाँ पे लिखा है, फिर उससे कम यूरेनियम, फिर सबसे कम थोरियम हो जाएगा, ठीक है। चलिए चलिए दोस्तों बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए मित्रों अगला प्रश्न है, पृथ्वी के समान आकार लगभग का दिखाई देने वाला ग्रह कौन सा है? यानी ऐसा ग्रह कौन सा है जो एकदम पृथ्वी के आकार का दिखाई देता है, यानी पृथ्वी के समान आकार का दिखाई देने वाला ग्रह कौन सा है? शुक्र ग्रह है, प्लूटो है, मंगल है या बुध है? शुक्र यानी वीनस, प्लूटो को प्लूटो ही कहते हैं, मंगल को मार्स कहते हैं, बुध को मरकरी कहते हैं। जल्दी से बता दीजिए पृथ्वी के समान आकार का दिखाई देने वाला ग्रह कौन सा है? तो वेरी गुड बच्चों, यदि आप लोगों ने जवाब दिया है शुक्र ग्रह यानी वीनस, देन आपका आंसर सही है, ठीक है। अब देखिए बच्चों शुक्र ग्रह की बात आई है तो इसको पृथ्वी की जुड़वा बहन ही कहा जाता है, ठीक है। इसको पृथ्वी की जुड़वा बहन कहा जाता है, क्यों? क्योंकि ये पृथ्वी के आकार का दिखाई देता है, यानी पृथ्वी जैसा ही दिखाई देता है, ठीक है। इसीलिए इसको पृथ्वी की जुड़वा बहन के नाम से भी जानते हैं। इसको भोर का तारा या सांझ का तारा भी कहते हैं, इसको भोर का तारा या फिर इसको सांझ का तारा के नाम से भी जानते हैं हम लोग, ठीक है, इस प्लेनेट को। और सौरमंडल का सबसे गर्म ग्रह भी है ये, है ना, पूरे सोलर सिस्टम का यानी सौरमंडल का सबसे गर्म ग्रह है। तो प्रश्न पूछा जा सकता है कि सौरमंडल का सबसे गर्म ग्रह, सबसे गर्म ग्रह कौन सा है? तो ये शुक्र ही है, ठीक है। तो आपको याद रखना है। देखिए मंगल ग्रह की बात करें तो इसको लाल ग्रह कहा जाता है, ठीक है।
प्रश्न पूछता है कि लाल ग्रह से किस ग्रह को जानते हैं, तो मंगल को जानते हैं। बात करेंगे बुध ग्रह के बारे में, तो ये सौर मंडल का सबसे छोटा ग्रह है, है ना। अगर आपसे पूछे कि सौर मंडल का सबसे छोटा ग्रह, सौर मंडल का सबसे छोटा ग्रह कौन सा है, तो ये बुध है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले। अब देखिए बच्चों प्लूटो की बात करें ना तो इसको बोना ग्रह कहा जाता था, ठीक है। तो पहले इसको ग्रहों की श्रेणी में रखा गया, लेकिन बाद में इसको हटा दिया गया है, है ना। इसको बोना ग्रह के नाम से जानते थे हम लोग पहले, ठीक है। चलिए तो चलिए दोस्तों आज की इस क्लास में इतना ही रहने देते हैं, क्योंकि बगल में थोड़ा शादी है तो थोड़ा सा साउंड वगैरह बज रहा है, है ना, तो थोड़ा सा दिक्कत होगा। तो मिलते हैं अगली क्लास में नई जोश नई उमंग के साथ। तब तक के लिए bye bye, tata, good night, take care.